Hello everyone, welcome to Breaktime Classes. My name is Richa Pandey. उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे और अपनी अपनी पढ़ाई में लगे होंगे। पीटी का एग्ज़ाम आने में 20 दिन भी शेष नहीं रह गए हैं, तो हम सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ेंगे। तो सिलेबस का जो पहला टॉपिक है हड़प्पा सिविलाइजेशन यानी सिंधु घाटी सभ्यता, उसके बारे में आज हम पढ़ेंगे।
फर्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता के अधिकांश निवासी किस प्रजाति के थे? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, भूमध्य सागरीय। देखिए यहाँ पे चार प्रकार की जातियाँ पाई जाती थी, निग्रॉइड, प्रोटो ऑस्ट्रेलॉइड, भूमध्य सागरीय और मंगोलॉइड, लेकिन जो सबसे ज़्यादा थी वो भूमध्य सागरीय थी। सेकंड क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता के लोग किस धातु से अपरिचित थे? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, लोहे से अपरिचित थे। पहली जो खोज थी वो तांबे की थी, लोहे के बारे में नहीं जानते थे, इसकी जानकारी वैदिक काल में हुई। सैंधवकालीन तिथि उत्खान उत्खनन के आधार पर क्या निर्धारित की गई है? तो जो कार्बन डेटिंग के हिसाब से इसकी तिथि है, इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, 2500 ईसा पूर्व। सैंधव सभ्यता के लोग किसकी पूजा करते थे? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी, पशुपति। सिंधु सभ्यता के पतन के क्या कारण थे? तो इसके कारण थे बाढ़ का आना, ऑप्शन सी। देखिए ये सभी कारण बताए गए हैं, जलवायु परिवर्तन, भूकंप का आना, आर्यों का आक्रमण, लेकिन सबसे ज़्यादा माना जाता है बाढ़ का आना। अगला क्वेश्चन है, सैंधव सभ्यता स्वरूप में थी, तो ये थी नगरीय सभ्यता, ऑप्शन ए। सैंधव सभ्यता का ज्ञान हुआ तो किस प्रकार से इसका ज्ञान हुआ है? उत्खनन से, ऑप्शन सी। सिंधु घाटी सभ्यता के मोहनजोदड़ो का प्रमुख सार्वजनिक स्थल कौन सा है? तो आठवें का आंसर होगा ऑप्शन बी, स्नानागार, जो मोहनजोदड़ो से मिला है।
सिंधु घाटी सभ्यता थी तो ऑप्शन सी मातृ प्रधान थी। सैंधव सभ्यता का एक स्थल लोथल किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन बी गुजरात में स्थित है। निम्नलिखित में से कौन पुरातत्वविद मोहनजोदड़ो के उत्खनन से संबंधित है? तो इसकी खोज करवाई थी राखालदास बनर्जी ने, यानी option A R D Banerjee. बारहवां क्वेश्चन है, सैंधव सभ्यता का निम्नलिखित में से किससे व्यापारिक संबंध था? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी, ये सभी, सुमेर से, ईरान से, बहरीन से। स्वतंत्रता के उपरांत भारत के किस प्रांत से सबसे अधिक सैंधव सभ्यता के स्थल खोजे गए हैं? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी, गुजरात से। निम्नलिखित में से कौन सी प्राचीन सभ्यताएं सैंधव सभ्यता की समकालीन थी? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी, मिस्र की, सुमेर की, मेसोपोटामिया की। इसके सबके समकालीन थी सैंधव सभ्यता। किस पुरातत्वविद ने इस मत पर जोर दिया कि सैंधव सभ्यता का विनाश आक्रमणकारी आर्यों ने किया? तो ऐसा बोला था मार्टिमर व्हीलर ने, ऑप्शन सी। सैंधव सभ्यता का कौन सा स्थल समुद्र व्यापार का मुख्य केंद्र माना जाता है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी, लोथल। लोथल लोथल एक डॉकयार्ड था उस टाइम।
सैंधव सभ्यता मानव इतिहास के किस काल से संबंधित है? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी, आदि ऐतिहासिक काल से। आदि ऐतिहासिक उसे कहते हैं जहाँ पे लिपि तो थी लेकिन हम उसे पढ़ नहीं पाते अब, उसे आदि ऐतिहासिक कहते हैं। निम्नलिखित में से कौन पुरातत्वविद हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के उत्खनन से संबंधित नहीं है? देखिए दयाराम साहनी भी हैं, आर डी बनर्जी भी हैं, एम एस वत्स भी हैं, एस डी सांकलिया नहीं है। Option D. प्रसिद्ध कांस्य नर्तकी किस स्थान से प्राप्त हुई है? तो ऑप्शन बी मोहनजोदड़ो से। सैंधव सभ्यता के किस स्थल से घोड़े के अवशेष प्राप्त हुए हैं? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी सुतकोटदा से। सिंधु घाटी की सभ्यता के बारे में एक सही कथन बताइए। तो इसका सही कथन होगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी कथन सही हैं। क्या क्या? यह ये शहरी जीवन था, विदेशी व्यापार उन्नति पर था, मातृदेवी की पूजा प्रचलित थी, तो सभी सही हैं। मोहनजोदड़ो कहाँ पर स्थित है? तो मोहनजोदड़ो है सिंध में, ये इस समय पाकिस्तान में आता है। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग, ऑप्शन ए सही होगा, सुमेरिया के साथ व्यापारिक संबंध रखते थे, हमने पहले पढ़ लिया है। निम्नलिखित में से किस पशु का अंकन सिंधु घाटी सभ्यता के मोहरों पर प्राप्त नहीं होता? तो गाय, घोड़ा, ऊँट किसी का भी प्राप्त नहीं होता। सिंधु घाटी की अर्थव्यवस्था की विशेषता नहीं है, कौन सी नहीं है? पच्चीसवें का आंसर होगा बी, चारागाही अर्थव्यवस्था। नगरीय जीवन था यहाँ पर, वाणिज्य व्यापार होता था, विकसित शिल्प था, लेकिन चारागाह नहीं था। मोहनजोदड़ो के आवासीय गृह बने हुए हैं, किस चीज़ के बने हुए हैं? ईंटों से। ट्वेंटी सेवन है, सिंधु घाटी की लिपि की सूचना प्राप्त होती है, तो ऑप्शन बी मोहरों से। वर्तमान में सिंधु घाटी का सर्वाधिक उपयुक्त नाम क्या होना चाहिए? तो इसका हड़प्पा सभ्यता नाम होना चाहिए, जो कि कहा भी जाता है। निम्नलिखित में से किस पुरातत्विक स्थल से जुते हुए खेतों का साक्ष्य प्राप्त हुआ है? तो ये कालीबंगा से प्राप्त हुआ है, ऑप्शन बी कालीबंगा राजस्थान में स्थित है। सिंधु घाटी सभ्यता का इलाका कहाँ स्थित है? भारत, नेपाल, अफगानिस्तान, पाकिस्तान। तो सिंधु घाटी कहाँ है? पाकिस्तान में। सिंधु लिपि को बाएं से दाएं पढ़ने और उसे तमिल भाषा में परिवर्तित करने वाले विद्वान कौन थे? तो थर्टी वन का आंसर होगा ए, रेवरेंड हैरस, इन्होंने तमिल में परिवर्तित किया था। सिंधु व सुमेरियन सभ्यता में समानता क्या है? तो थर्टी टू का आंसर होगा ए, अन्न भंडार प्रणाली। यहाँ सुमेरियन की और सिंधु की अन्न भंडार जो प्रणाली थी वो सेम थी। वर्तमान भारतीय जीवन का वह क्षेत्र जो आज भी सिंधु सभ्यता से प्रेरणा ले रहा है वो है ऑप्शन सी नगर जीवन। सिंधु सभ्यता में युगल समाधान के साक्ष्य किस स्थान से प्राप्त हुए हैं? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी लोथल। सिंधु सभ्यता में निम्न में से किस वस्त्र के उल्लेख मिले हैं? तो थर्टी फाइव का आंसर होगा ऑप्शन ए सूती वस्त्र। लोथल स्थित है कहाँ पर है? थर्टी सिक्स का है सी खंभात की खाड़ी में, गुजरात में। मोहनजोदड़ो की इमारतें नगर के किस भाग में स्थित थीं? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए संपूर्ण क्षेत्र में नियोजित ढंग से फैली थी।
प्रसिद्ध पशुपति मुहर कहाँ से मिली है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, मोहनजोदड़ो से। हड़प्पा कालीन व्यापार होता था, कहाँ कहाँ से होता था? इसका ऑप्शन है ऑप्शन ए, ईरान और इराक से। थर्टी नाइन का आंसर क्या हो गया? ए। हड़प्पा ईंटों की नाप का अनुपात क्या है? इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, वन अनुपाते दो अनुपाते फोर। सिंधु सभ्यता के से संबंधित नृत्य करती हुई महिला की मूर्ति बनी है, किस चीज़ की बनी है? तो कांस्य की बनी है। फोर्टी टू का है, सिंधु सभ्यता से प्राप्त मोहरें निम्नलिखित में से किससे बनी है? तो मोहरें किससे बनी है? फोर्टी टू का आंसर है डी, एस्टेटाइट से। सिंधु सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता भी कहा जाता है क्योंकि फोर्टी थ्री का आंसर होगा ए, सिंधु सभ्यता की खोज हड़प्पा में हुई थी। सबसे पहली बार जो खुदाई हुई वो हड़प्पा की हुई, इसलिए इसका नाम रख दिया गया हड़प्पा सभ्यता। निम्न में से किस स्थल से अग्नि वेदिकाओं के प्रमाण मिले हैं? इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, कालीबंगा। मांडा का पुरातत्व स्थल जो भारत की सीमा के अंतर्गत हड़प्पीय संस्कृति के सबसे उत्तरी छोर को इंगित करता है, किस नदी पर है? तो 45 का आंसर होगा ए, चिनाब नदी। मांडा जम्मू कश्मीर में स्थित है, चिनाब नदी के किनारे। ये हड़प्पा सभ्यता का सबसे उत्तरी स्थल है। सबसे उत्तरी है मांडा, सबसे दक्षिणी है दायमाबाद, सबसे पश्चिमी है सुतकांगेडोर और सबसे पूर्वी कौन सा है? आलमगीर, जो मेरठ में स्थित है। मुंडीगाग का हड़प्पीय स्थल कहाँ है? इसका सही जवाब होगा ए, अफगानिस्तान। निम्न में से किस हड़प्पीय स्थल से सूती वस्त्रों का टुकड़ा मिला है? इसका सही जवाब होगा डी, मोहनजोदड़ो। प्रारंभिक हड़प्पा स्तरों से एक ही खेत में एक साथ दो दो फसलें उगाने का साक्ष्य प्राप्त होता है कहाँ पर? तो कालीबंगा में। कालीबंगा से जुते हुए खेत का प्रमाण भी मिला है। यहाँ से चूड़ियाँ भी मिली जिसके नाम पर इसका नाम रखा गया कालीबंगा, काली चूड़ियाँ मिली हैं। भारत में मूर्ति पूजा कब से प्रारंभ होती है? तो ये हड़प्पा काल से ही मातृदेवी की मूर्ति मिली है। अगला है, सूची प्रथम को सूची द्वितीय से सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। सुतकांगेडोर अभी आपको बताया सबसे दूरस्थ पश्चिमी, आलमगीरपुर पूर्वी, दायमाबाद दक्षिणी, मांडा उत्तरवर्ती। तो सही जवाब कौन सा होगा फिफ्टी का? Option B. हड़प्पा संस्कृति का वह कौन सा स्थल है जहां दुर्ग का निचला नगर अलग अलग प्राचीरों से घिरे हुए हैं? तो फिफ्टी वन का सही जवाब होगा सी, कालीबंगा। देखिए वहाँ पे हड़प्पा सभ्यता में जो क्षेत्र थे उनको दो पार्ट में डिवाइड कर दिया गया था। तो यहाँ पे जो घिरा हुआ क्षेत्र है, दुर्ग वाले क्षेत्र को अलग प्राचीर से घेरा गया था और जो नगर वाला क्षेत्र था उसे अलग प्राचीर से घेरा गया था। ऐसा था कालीबंगा में।
हड़प्पा मोहनजोदड़ो तथा कालीबंगा में दुर्ग नगर के डैश डैश में स्थित है। तो 52 का आंसर होगा पश्चिम, पश्चिम में स्थित है। किस प्रदेश के हड़प्पा कालीन पुरास्थलों से धान की खेती के प्रमाण मिले हैं? इसका सही जवाब है ऑप्शन सी गुजरात। सैंधव व्यापारिक केंद्रों से मेसोपोटामिया के साथ व्यापार किस मध्यस्थ बंदरगाह से होता था? 54 का है ढिलमुन। बंदरगाह का नाम क्या था? ढिलमुन। ढिलमुन से होकर मेसोपोटामिया से व्यापार होता था। हड़प्पा के विशाल टीलों की ओर सर्वप्रथम ध्यान आकृष्ट किसने किया था? तो 55 का सही जवाब है ऑप्शन ए चार्ल्स मैसन। सबसे पहले चार्ल्स मैसन ने बताया था कि ये टीले मिले हैं, इसके अंदर कुछ हो सकता है। खुदाई तो बाद में हुई जब जॉन मार्शल के निर्देशन में राखाल दास बनर्जी और दयाराम साहनी ने किया था। इसमें मैच करना है सूची वन को टू से कि सिंधु सभ्यता का पतन कैसे हुआ था। तो सिंधु नदी की बाढ़ की वजह से हुआ था, ऐसा किसने कहा था? तो मार्शल एवं मैके। ए होगा फोर। बाह्य आक्रमण किसने कहा था? Gordon Childe. सिंधु नदी की बाढ़ किसने कहा? मार्शल मैके। बाह्य आक्रमण गार्डन एंड चाइल्ड। उसके बाद जलवायु परिवर्तन किसने कहा था? ऑरेनस्टीन। पुरातात्विक परिवर्तन किसने बोला? राइक्स एंड डेल्स। पतन के अलग अलग कारण अलग अलग वैज्ञानिकों ने बताए हैं। अगला है मुहरों के अतिरिक्त हड़प्पा सभ्यता की लिपि के नमूने प्राप्त हुए हैं किससे? तो इसका सही जवाब होगा सी, मृदभांडों पर। सिंधु सभ्यता में कौन सी चीज़ें पाई गई हैं? 58 का आंसर है ए, अन्नागार, दो मंजिला भवन, स्नानागार। सिंधु सभ्यता की तिथिक्रम सर्वप्रथम किससे निर्धारित किया गया? तो पहली बार किया गया था मेसोपोटामिया के अवशेषों के सापेक्ष कालक्रम से, ऑप्शन बी। सिंधु सभ्यता के मापक किस गुणज भार के हैं? तो सही ऑप्शन होगा सिक्सटी का सी, सिक्सटीन गुणज भार के। सिक्सटी वन है मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत कौन थी? तो ये थी सिक्सटी वन का क्या होगा? बी, अन्नागार। याद रखिएगा स्नानागार भी बड़ा था, लेकिन सबसे बड़ी जो इमारत थी वो अन्नागार। स्नानागार फेमस है बस, ऑप्शन बी। सिंधु सभ्यता का व्यापार किससे होता था? सिक्सटी टू का आंसर है डी, सिर्फ एक दो चार, ईरान से होता था, अफगानिस्तान से और राजस्थान से, रोम से नहीं होता था। हड़प्पा मोहनजोदड़ो का ह्रास कब शुरू हुआ? सिक्सटी थ्री का सही जवाब है बी, दो हज़ार ईसा पूर्व। सिंधु सभ्यता के लोग किससे परिचित नहीं थे? सिक्सटी फोर का सही जवाब है ए, सिर्फ घोड़े से परिचित नहीं थे, बाघ से भी थे, हाथी से भी और बकरी से भी। अजमीन्स बकरी। हड़प्पा संस्कृति के स्थलों का सर्वाधिक संकेंद्रण निम्नांकित में से किसके किनारे हुआ था? तो सिक्सटी फाइव का सही जवाब है सी, घग्गर हाकरा। घग्गर नदी के किनारे सबसे ज़्यादा स्थल प्राप्त हुए हैं।
निम्नलिखित, देखिए वैसे तो सिंधु की सभ्यता के किनारे सबसे पहले हड़प्पा मोहनजोदड़ो मिला, लेकिन सबसे ज़्यादा जो स्थल प्राप्त हुए वो घग्गर से प्राप्त हुए हैं। निम्नलिखित हड़प्पी फसलों में से किसका पश्चिम एशिया से प्रसार माना जाता है? इसका सही जवाब होगा डी, एक दो चार, गेहूं, चावल, जौ, इसका पश्चिम एशिया से प्रसार माना जाता है। हड़प्पा संस्कृति से कुछ वस्तुएं प्राप्त हुई हैं, उनके संभव स्रोत क्या क्या हैं, चलिए देखते हैं, इसको मैच करना है। तांबा आता था राजस्थान से उस टाइम, तांबा राजस्थान खेतड़ी की खानों से, शंख आती थी कच्छ से, समुद्र के किनारे से, लाजवर्त मणि अफगानिस्तान से, स्वर्ण जो आता था वो कोलार की खानें जो हैं कर्नाटक में दक्कन से आता था, दक्कन के एरिया से। तो ऑप्शन हो गया डी। हड़प्पा में प्रमुख अंत्येष्टि प्रथा क्या थी? तो 68 का सही ऑप्शन है सी, मृतिका पात्र के साथ शरीर का विस्तारित समाधान। निम्नलिखित पशु समूहों में से कौन सा समूह मोहनजोदड़ो की पशुपति मुद्रा पर अंकित है? तो 69 का ऑप्शन है डी, बी, व्याघ्र, हाथी, गैंडा और भैंसा। प्रथम सूची को दूसरे से मैच करना है। 70 का सही ऑप्शन है ए। युगल समाधान कहाँ से मिला है? लोथल से। अग्निवेदिकाएं कालीबंगा से। कर्मकारों के निवास हड़प्पा से। मनकाकारी बनावली से। 70 का हो गया मनकाकारी चंदूदड़ो से। देखिए फिर से मैच कर लेते हैं। युगल समाधान लोथल से, अग्निवेदिकाएं कालीबंगा से, कर्मकारों के निवास हड़प्पा से, मनकाकारी चंदूदड़ो से।
आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद है आपको सारे क्वेश्चन पसंद आए होंगे और आपको लग रहा होगा कि आप कॉन्फिडेंट फील कर रहे होंगे कि सिंधु घाटी सभ्यता से बहुत सारे क्वेश्चन कवर हो गए। आगे भी हम ऐसे क्वेश्चन करते रहेंगे। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिएगा। Thank you so much for watching Breaktime Classes.